Indrajit study point में आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं NCERT Class- 11th अध्याय ग्यारह आधुनिकीकरण के रास्ते भाग चार। इसमें हम अर्थव्यवस्था का आधुनिकीकरण पढ़ेंगे कि मतलब जापान की बात अभी चल रही है तो जापान में अर्थव्यवस्था का आधुनिकीकरण कैसे हुआ। तो जिस तरह मेजी को हटा, मतलब जो उस समय का शासक था उसको हटाकर मेजी सामने आया, ठीक है। तो मेजी सुधारों का एक अन्य महत्वपूर्ण हिस्सा अर्थव्यवस्था का आधुनिकीकरण था। मतलब समझो कि मेजी सुधार का एक अन्य महत्वपूर्ण हिस्सा, मेजी ने सुधार किया उसी को बोल रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि वो महत्वपूर्ण हिस्सा था इसीलिए अर्थव्यवस्था का आधुनिकीकरण था। और इसके लिए कृषि पर कर लगाकर धन इकट्ठा किया गया। कृषि पर, खेतीबाड़ी जो भी होता था टैक्स लगा दिया गया, वहां से पैसे लिए गए, वहां से टैक्स लिया गया। जापान की पहली रेल लाइन अठारह सौ सत्तर से अठारह सौ बहत्तर में टोक्यो और योकोहामा बंदरगाह के बीच बिछाई गई। तो पहली बार जापान में अठारह सौ सत्तर से बहत्तर के बीच में टोक्यो से लेकर योकोहामा बंदरगाह के बीच में एक रेल लाइन बिछा दिया गया। वस्त्र उद्योग के लिए मशीनें यूरोप से लाते लाए गए थे, ठीक है, यूरोप से आयात की गई थी। मजदूरों के प्रशिक्षण के लिए विदेशी कारीगरों को बुलाया गया था कि भैया मेरे मजदूरों को सिखाओ। साथ ही उन्हें जापानी विश्वविद्यालय और स्कूलों में पढ़ने के लिए भेजा गया था। जापानी विद्यार्थियों को पढ़ने के लिए विदेश भी भेजा गया कि भैया जाओ विदेश में पढ़ कर आओ, कुछ नया नया सीख कर आओ। अठारह सौ बहत्तर में आधुनिक बैंकिंग अठारह सौ बहत्तर में आधुनिक बैंकिंग संस्थाओं का प्रारंभ हुआ था। और मित्सुबिशी, तो मित्सुबिशी और सुमितो सुमितोमो, थोड़ा नाम अजीब अलग है, थोड़ा अजीब सा भी है एक तरीके से, आप देख सकते हो अजूबा, अजूबा है, लेकिन हमारे भारतवासियों के लिए अजूबा है, उन लोगों के लिए अजूबा नहीं है, क्योंकि हम भारत में अलग भाषा बोलते हैं, वो लोग अलग भाषा बोलते हैं। उस समय आप ध्यान दोगे कि बहुत सारी कंपनी खुली थी, नए नए कंपनी लगाए गए थे, जिसका नाम दिया जा रहा है कि मित्सुबिशी और सुमितोमो। तो सुमितोमो जैसे कंपनियों को सब्सिडी और करों में फायदे के जरिए प्रमुख जहाज निर्माता बना, मतलब प्रमुख जहाज निर्माता बनने में मदद मिली। तो ये दोनों कंपनी जहाज बनाने के लिए जाने जाते थे और ये लोग जहाज खूब बनाए क्योंकि उनको सब्सिडी दिया गया था और इसका फायदा उठाकर प्रमुख जहाज निर्माता बनने में इन लोगों को मदद मिल गया। और इससे जापानी व्यापार जो था ना, जापानी जहाजों में होने लगा था, जो भी व्यापार था जहाजों में होने लगा, इसलिए और फायदा।
तो जाय बासु सॉरी जाय बात्सु तो जाय बात्सु बड़ी व्यापारिक संस्थाएं जिन पर विशिष्ट परिवारों का नियंत्रण था, जो बड़े बड़े परिवार थे उन्हीं का नियंत्रण होता था। किस पर? आ, जाय बात्सु मतलब ये पूरा एक पारिवारिक संस्था था उसमें, तो इन्हीं लोग के अंदर में सब व्यापार चलता था, बड़ा बड़ा जितना भी व्यापार था इन्हीं लोग के अंदर में था। तो उसका प्रभुत्व दूसरे विश्व युद्ध के बाद तक अर्थव्यवस्था पर बना रहा। और दूसरा जब युद्ध हुआ था, विश्व युद्ध हुआ था, तब तक ये पूरा अर्थव्यवस्था पर बना रहा। ऊंचाव ढुलाव ऊंचाव ढुलाव, उसमें से हिरोशिमा पर परमाणु बम का अटैक हो गया, फिर नागासाकी पर हो गया, दिक्कत था। अगर जापान नहीं मानता ना तो दस गो और अटैक होता, पूरा जापान खत्म हो जाता। लेकिन जापान हार मान लिया, जिसके वजह से सब चीज टल गया, सारा जंग खत्म हो गया। अठारह सौ बहत्तर में जनसंख्या, और देखना यहाँ पर कि अठारह सौ बहत्तर में जनसंख्या तीन दशमलव पाँच करोड़ थी, कहाँ? जापान की, ठीक है, जो उन्नीस सौ बीस में पाँच दशमलव पाँच करोड़ हो गई थी। ये तो बिहार का जनसंख्या से अधो नहीं है अभी। जनसंख्या के दबाव को कम करने के लिए सरकार ने प्रवास को सक्रिय रूप से बढ़ावा दिया कि जनसंख्या कम कब होगा, यहाँ के लोगों को बाहर भेज दो। पहले उत्तरी टापू होकाइदो की ओर, जो काफी हद तक स्वतंत्र इलाका था और जहां आयुन कहे जाने वाले देसी लोग रहते थे। आयुन क्या? आयुन मतलब वहां के मूल निवासी, तो आयुन कहे जाने वाले देसी लोग रहते थे। फिर हवाई और ब्राजील और जापान के बढ़ते हुए औपनिवेशिक साम्राज्य की तरफ, समझना यहाँ पे कि और फिर हवाई और ब्राजील और जापान के बढ़ते हुए उपनिवेशिक साम्राज्य की तरफ उद्योग के विकास के साथ लोग शहरों में आए। गांव से लोग शहरों में चले गए, छोटे छोटे देशों से बड़े बड़े देशों में चले गए। और उन्नीस सौ पच्चीस तक उन्नीस सौ पच्चीस तक इक्कीस प्रतिशत जनता शहरों में रहती थी। इक्कीस प्रतिशत जनता शहरों में रहने लगी और उन्यासी परसेंट जनता जो थी, उनासी प्रतिशत कहाँ रहती थी? वो रहती थी हमारे गांव में। तो उन्नीस सौ पैंतीस तक यह बढ़कर बत्तीस प्रतिशत हो गई। जो इक्कीस प्रतिशत जनसंख्या शहर में रहती थी, अब बत्तीस प्रतिशत जनसंख्या शहरों में रहने लगी। मतलब करीब करीब दो दशमलव पच्चीस करोड़ जनसंख्या शहर में रहती थी, बाकी लोग गांव में। तो हमने अभी क्या पढ़ा, क्या पढ़ा अभी हमने क्या पढ़ रहे थे?
नहीं याद है? हमने हमने अभी वहां के अर्थव्यवस्था के आधुनिकीकरण के बारे में पढ़ा। अब हम ठीक पढ़ेंगे औद्योगिक मजदूर क्या थे। औद्योगिक मजदूर मतलब जो कंपनी में काम करने वाले लोग कितना काम करते थे। औद्योगिक मजदूरों की संख्या अठारह सौ सत्तर में सात लाख से बढ़कर उन्नीस सौ तेरह में चालीस लाख पहुंच गई। जहां पर सात लाख लोग काम करते थे, अब वहां पर चालीस लाख लोग काम करने लगे थे। और अधिकतर मजदूर ऐसी इकाइयों में काम करते थे, ऐसे हालात में काम करते थे जिनमें पांच से कम लोग थे। क्या थे? पांच से कम लोग थे, और जिनमें मशीनों और विद्युत ऊर्जा का इस्तेमाल नहीं होता था। उस समय तो मशीनों का इस्तेमाल उतना नहीं था और इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक इंजन का भी इस्तेमाल नहीं होता था, सब हाथ वाला काम था। और इन आधुनिक कारखानों में काम करने वालों में आधे से ज्यादा महिलाएं थी। आधे से ज्यादा महिलाएं थी, मतलब समझ लो कि बीस लाख से बेसी महिलाएं वहां पर काम करती थी। अठारह सौ छियासी में पहली आधुनिक हड़ताल का आयोजन महिलाओं ने किया। अठारह सौ छियासी छियासी में पहली बार मतलब कंपनी के अंदर हड़ताल हुआ। और उन्नीस सौ के बाद कारखानों में पुरुषों की संख्या बढ़ने लगी, लेकिन उन्नीस सौ तीस के दशक में आकर ही पुरुषों की संख्या महिलाओं से अधिक हुई। समझ लो करीब करीब यहाँ पर पचास साल लग गया पुरुषों को बराबरी करने में। तो महिलाएं हमारी बहुत आगे थी, लेकिन उन सबको पीछे कर दिया गया जबरदस्ती, क्योंकि उनके वजह से इनको काम नहीं मिलता था। आज भी जापान में जाओगे तो लड़कियां ज्यादा वहां पर काम करने के लिए दिखेंगी आपको, मर्द ज्यादा तो नहीं दिखेंगे, लेकिन लड़कियां अधिकतर जगह पर दिख जाएगी, चाहे कंपनी हो, दुकान हो, मॉल हो, ठेला हो, कुछ भी। आपको फ्लोरिंग बनाना हो उसमें भी काम, टाइल्स लगाना है लड़कियां, वो पुट्टी मारना है लड़की, पेंट मारना है लड़की, चाहे कहीं बॉर्डर मारना है लड़की, इलेक्ट्रिसिटी का काम लड़की करती है। लेकिन अभी हमने अभी तक जानते हैं जहां तक, तो मेरे उम्र भर में, मेरे देखते हुए में आज तक हमने नहीं देखा है कोई लड़की इलेक्ट्रिसियन का काम कर रही है, कोई लड़की मजदूरी कर रही है। मैंने देखा अपने इलाके से हटकर दूसरे इलाके में गए, वहां पर देखा कि एक लड़की वो मजदूरी कर रही है। तो जैसी जैसी जिसकी मतलब सोच, जैसा काम करना चाहते हैं। और कुछ इलाके के लोग होते हैं कि अपने आप को बापू समझते हैं, तो बापू समझते हैं तो ऐसे ही मुंह के बल गिरते हैं। कारखानों में मजदूरों की संख्या भी बढ़ने लगी थी। सौ से ज्यादा मजदूर वाले कारखानों की संख्या उन्नीस सौ नौ में एक हजार थी, जिसमें सौ लोगों से ज्यादा काम करते थे। तो एक हजार कंपनी थी केवल जापान में।
केवल यहाँ पर जापान की बात चल रही है। उन्नीस सौ बीस तक आते आते इनकी संख्या दो हज़ार से ज्यादा हो गई और उन्नीस सौ तीस के दशक में चार हज़ार पहुंच गई थी कंपनी का जन, मतलब कंपनी इतने खुल गए थे, चार हज़ार कारखाने खुल गए थे। तो समझ लो कि कितने लोग वहां पर काम करते होंगे, चार हजार गुने दो गो तो चालीस हजार लोग, चालीस हजार चालीस लाख लोग तो ऐसे ही काम करने लगे थे। इसके बावजूद उन्नीस सौ चालीस में ये तस्वीर देख लेना, ये सब धागा मिल है, शायद मुझे तो धागा मिल लग रहा है, देखने से वही महसूस हो रहा है, यहाँ पर कपड़ा बनता था। तो उन्नीस सौ चालीस में पांच लाख पचास हजार कारखानों में पांच से कम मजदूर काम करते थे। अब समझो यहाँ पर कि पांच लाख पचास हजार कारखाने ऐसे थे जहां पे पांच से कम मजदूर काम करते थे, मतलब ये घरेलू कारखाना था। आगे देखते हैं कि इससे परिवार केंद्रित विचारधारा बनी रही। हाँ, बोले ना कि ये पारिवारिक धंधा था, इसलिए पांच लोगों से कम ही में काम चल जाता था। तो ये परिवार केंद्रित विचारधारा बनी रही। इस तरीके से जिस तरह राष्ट्रवाद को मजबूत पैतृक व्यवस्था का सहारा था, जहां सम्राट परिवार का कुलपति माना जाता था। यहाँ पर समझ लो कि राष्ट्रवाद को मजबूत पैतृक व्यवस्था का सहारा था, मतलब एक सम्राट, उसका बेटा, उसका बेटा, मतलब सम्राट के परिवार के वजह से ही वो देश चलता था, इसलिए ज्यादा तेजी से चल पाया। नहीं तो सरकार बदलते रहती और ऐसे ही गुल गोबर चौपट कर दिए रहते ये लोग। लेकिन हमारी सरकार उस समय जो थी, हमारी राजतंत्र सरकार जो था, उसके वजह से हमें औपनिवेशिक शासन को झेलना पड़ा, मुगल साम्राज्य को झेलना पड़ा। अगर ये दो हम नहीं झेलते ना तो आज भी हमारे पास अपार संपदा रहती, आज भी हमारे पास अपार धन दौलत रहते, आज भी हर गरीब के पास खटिए के नीचे, खटोली के नीचे सोना चांदी फेंका रहता उसी तरह। तो ये सब थे, लेकिन बर्बादी होता है एक तरीके से, तो लोग लूट कर बैठ गए, कुछ लोग बर्बाद कर दिए, कुछ लोग डुबा दिए, कुछ लोग फेंक दिए, तो अनेकों प्रकार के काम होते रहते थे। हाँ, जिसको जैसी जिसकी सोच वैसे ही डुबाता था। तो उद्योग के तेज और अनियंत्रित विकास, समझो कि उद्योग के तेज और अनियंत्रित विकास, तेजी से तो उद्योग बढ़ता था, नियंत्रण भी नहीं था उस पे, और लकड़ी जैसे प्राकृतिक संसाधनों की मांग से पर्यावरण का विनाश होता गया होता गया। और संसद के पहले निम्न सदन के सदस्य तनाको सोजो तनाको सोनोजो ने अठारह सौ सत्तानवे में औद्योगिक प्रदूषण के खिलाफ पहला आंदोलन छेड़ दिया कि भैया उद्योगों के वजह से प्रदूषण ज्यादा फैल रहा है, और आठ सौ गांववासी जन विरोध में इकट्ठे हुए। आठ सौ गांव के लोग सामने आ गए, गांववासी। यहाँ पर देखो आठ सौ गांववासी जन विरोध में, ऐसा नहीं कि आठ सौ गांव सामने आया, गांव के आठ सौ लोग सामने आए और विरोध में सामने इकट्ठा हुए और उन्होंने सरकार को कार्रवाई करने के लिए मजबूर किया कि भैया कार्रवाई कर, नहीं तो हम बर्बाद हो जाएंगे। एक किसान के बेटे तनाका सोजो, जिनका जीवन काल अठारह सौ इकतालीस से लेकर उन्नीस सौ तेरह था, उन्होंने अपनी पढ़ाई खुद की, खुद से पढ़ाई की, ठीक है, और एक मुख्य राजनीतिक हस्ती के रूप में उभर कर सामने आए थे। और अठारह सौ अस्सी के दशक में उन्होंने कब कब करीब करीब यहाँ पर चालीस साल बिताने के बाद उन्होंने जनवादी हकों के आंदोलन में हिस्सा लिया और इस आंदोलन ने संवैधानिक सरकार की मांग की। और वह पहली संसद डायर, समझो यहाँ पर कि वह पहली संसद डायट में, डायट यहाँ पर है कि डायट में सदस्य चुने गए थे, तो उनको सदस्य चुन लिया गया। उनका मानना है कि औद्योगिक प्रगति के लिए आम लोगों की बलि नहीं दी जा दी जानी चाहिए। मतलब औद्योगिक क्षेत्र में आपको बढ़ोतरी करना है करो, लेकिन आम लोगों को जान ना गंवाने पड़े, आम लोगों की बलि ना दी जाए, वैसी काम करो। आसियो खान से, आसियो खान कोई होगा तो आसियो खान से वाता सॉरी वातारासे नदी में, वातारासे वहां पर एक नदी था, तो वातारासे नदी में प्रदूषण फैल रहा है। किससे? वहां पर जितने भी खान हैं उसके वजह से, ठीक है, जिसके कारण सौ वर्ग मील की कृषि भूमि बर्बाद हो गई है। सौ वर्ग मतलब सौ किलोमीटर के क्षेत्र में जितने भी जमीन है वो सब बर्बाद हो गया है। एक हजार परिवार प्रभावित हो रहे हैं। आंदोलन के चलते कंपनी को प्रदूषण नियंत्रण के तरीके अपनाने पड़ते चाहे अपनाने पड़े, जिससे दो हज़ार चार तक फसल सामान्य हो गई। जो भी उनका फसल था वो सब ठीक तरीके से होने लगा था, क्योंकि प्रदूषण कंट्रोल हो गया। इसीलिए बोलते हैं प्रदूषण को कंट्रोल में रखो, प्रदूषण को ज्यादा फैलाओ नहीं। और प्रदूषण को फैलाओ नहीं मतलब होता है कि समाज गंदा मत करो, हवा गंदा मत करो, धुआं इतना ज्यादा गंदा मत निकालो जिसके वजह से हमारी प्रकृति खराब हो जाए, इसके वजह से हमारा पूरा सृष्टि में गंदगी फैल जाए, नदी में गंदा, हवा में गंदा, पानी गंदा, मिट्टी गंदा। तो इस सब को बचाना चाहिए, इस, ऐसी गंदगी ना फैलाएं, इस इस सब चीज से हमें बचना भी चाहिए। आप यहाँ पर देखो, आप आक्रामक राष्ट्रवाद क्या होता है इसको समझो आप फिर से। यहाँ पर देखते हैं, नीचे एग्जाम्पल देखते हैं तब हम बताते हैं, ठीक है। तो मेजी संविधान समिति मताधिकार पर आधारित है। जिस तरह हम वोट देते हैं तो सरकार बनती है, उसी पक्ष पर ये लोग भी सामने आए कि भैया नहीं, संविधान के अनुसार चलेंगे, हमें वोट देगा कोई तभी हम पार्टी बनाएंगे। और उसने डाइट बनाई जिसके अधिकार सीमित थे। जो भी वो लोग चार्ट बनाए थे उसका सम, जो भी अधिकार था एक तरीके से सीमित था, नियंत्रण में था। जापानियों ने संसद के लिए इस जर्मन शब्द का इस्तेमाल किया क्योंकि इसकी कानूनी सोच जापानियों की सोच से प्रभावित थी। शाही पुनर्स्थापना करने वाले नेता सत्ता में बने रहे और उन्होंने राजनीतिक पार्टियों का गठन किया। उन्नीस सौ अठारह और उन्नीस सौ इकतीस के दरमियान जनमत से चुने गए प्रधानमंत्री जनमत से चुने गए प्रधानमंत्रियों ने मंत्रिपरिषद बनाए थे, जिसके बाद उन्होंने पार्टियों का भेद खुला कर सॉरी जिसके बाद उन्होंने पार्टियों का भेद भुलाकर बनाई गई राष्ट्रीय एकता मंत्रिपरिषद के हाथों में अपनी सत्ता खो दी। नहीं समझे? बताता हूँ। जब एक प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद बनाया तो उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने पार्टियों का भेद भुलाकर, ऐसा नहीं कि हम हैं तो हम ही हैं, नहीं, अपना भेद भुलाकर, पार्टियों का भेद भुलाकर बनाई गई राष्ट्रीय एकता मंत्री परिषद के हाथों अपनी सत्ता खो दी। सब लोग हट गए, इनको हटा दिया गया। सम्राट सैन्य बल का कमांडर था। उस समय भी सम्राट जो था सारे सेनाओं का कमांडर था, इसीलिए हर क्षेत्र में देखोगे कि सारे सेना का कमांडर कौन होता है आपके देश में। मतलब समझो कि ठीक तरीके से बताऊं तो जो भी लोकतांत्रिक देश है तो वहाँ का राष्ट्रपति जो होता है ना, वही कमांडर होता है सभी सेनाओं का। तो सम्राट जो था सैन्य बलों का कमांडर था। और अठारह सौ नब्बे से अठारह सौ नब्बे से ये माना जाने लगा था कि थल सेना और नौसेना का नियंत्रण स्वतंत्र है। कब से? अठारह सौ नब्बे से थल सेना और नौसेना का नियंत्रण स्वतंत्र है, ऐसा क्या हुआ यहाँ पर मानने लगे थे। ठीक है, आगे देखते हैं। अठारह सौ निन्यानवे में, कब? अठारह सौ निन्यानवे। तो अठारह सौ निन्यानवे में प्रधानमंत्री ने आदेश दिया कि केवल सेवारत जनरल जो भी सेवा कर रहे हैं, तो सेवारत जनरल और एडमिरल ही मंत्री बन सकते हैं। मतलब जितने भी सेवा में हैं, जनरल हैं चाहे एडमिरल हैं, वही मंत्री बन सकते हैं, उसके अलावा कोई नहीं। सेना को मजबूत बनाने की मुहिम और जापान के उपनिवेश देशों की वृद्धि इस डर से जुड़े हुए थे कि जापान पश्चिमी शक्तियों की दया पर निर्भर थे। क्या थे? पश्चिमी शक्तियों के दया पर निर्भर था। कौन? जापान। इस डर को सैन्य विस्तार के खिलाफ, समझो कि ये जो डर था कि पश्चिम के वजह से ही हम टिके हुए हैं, इस डर को सैन्य विस्तार के खिलाफ और सैन्य बलों को अधिक धन देने के लिए वसूले जाने वाले उच्च करों के खिलाफ उठाने वाली आवाजों को, तो जो भी उस समय उठी थी, तो उठने वाली आवाजों को दबाने में इस्तेमाल किया गया था।
तो एक डर था कि जो भी है हम पश्चिम के शक्तियों की वजह से हैं, इस डर के खिलाफ जो उठने वाली आवाज़ थी उसको दबाने के लिए सैन्य बल का इस्तेमाल किया गया था। जो प्रधानमंत्री नहीं, वहाँ के जो राष्ट्रपति थे, सम्राट थे, सम्राट के वजह से ही, सम्राट के ऑर्डर के वजह से ही सब चीज को दबा दिया गया, सभी आवाज़ों को दबा दिया गया। जो भी उठने वाली आवाज़ थी, जो भी उठने वाला आंदोलन था, उसको वहीं पर दबा दिया गया था। ये सामने तस्वीर देख सकते हैं, एक पत्रिका का आवरण पृष्ठ है, फर्स्ट पेज है। नव युवकों को देश हेतु लड़ने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। छात्र सैनिकों के चित्र यहाँ पर देख सकते हैं आप कि जो भी बीस साल का होगा उसको दो तीन साल तो सेना में रहना ही पड़ेगा और सेना में रहकर देश की सेवा करनी पड़ेगी। ये नियम होना चाहिए, हर देश का नियम होना चाहिए, लेकिन नहीं कर पाते हैं क्योंकि जैसी जिसकी सोच, जैसी जिसकी जरूरत, ऐसा हर देश में करा जाए तो भैया दिक्कत तो हो जाएगा, बहुत दिक्कत हो जाएगा। वो छोटा देश है इसलिए वहाँ का ऐसा नियम था, लेकिन आज वो नियम हटा दिया गया। वो हिटलर नियम था, इसलिए हिटलर के ज़माने में वो सब नियम चलता था, लेकिन अब खत्म कर दिया गया है। पश्चिमीकरण और परंपरा, अब समझना यहाँ पर पश्चिमीकरण मतलब पश्चिम के वजह से ही देश चलना, और परंपरा कौन सा देखते हैं यहाँ पर। तो जापान के अन्य देशों के साथ संबंधों पर जापानी बुद्धिजीवियों की अनुक्रमिक पीढ़ियों के विचार अलग अलग थे। जो भी जापान के पढ़े लिखे लोग थे उनका विचार अलग अलग था, क्योंकि पढ़े लोग पढ़े लिखे लोग जो होते हैं उनका विचार हमेशा अलग ही रहता है। कुछ के लिए अमेरिका और पश्चिमी यूरोप देश सभ्यता की ऊंचाइयों पर थे। कुछ लोग मानते थे कि अमेरिका और पश्चिमी यूरोपीय देश जो है ऊंचाइयों पर थे, जहां जापान पहुंचने की आकांक्षा करता है, मतलब कोशिश करता है कि हम वहां पर पहुंच सकेंगे। फुकुजावा युकिची, तो एक जगह है फुकुजावा युकिची, मेजी काल के प्रमुख बुद्धिजीवियों में से थे। अच्छा, किसी का नाम है, जगह नहीं नाम है, जो मेजी काल के, मतलब जब जापान में मेजी काल था तो उस समय के प्रमुख बुद्धिजीवियों में से एक थे। उनका कहना था कि जापान को अपने में से एशिया को निकाल फेंकना चाहिए। ये बोल रहे हैं कि जापान के अंदर एशिया थोड़े था, एशिया के अंदर जापान था। तो ये चाहते थे, जिसका नाम था फुकुजावा युकिची, वो चाहता था कि इस मतलब जापान से एशिया को निकाल फेंकना चाहिए। बहुत बड़ी गलतफहमी इन लोगों को हो जाती होगी, मानते हैं, कोई बात नहीं।
यानी आप यहाँ पर देख सकते हो कि यानी जापान को अपने एशियाई लक्षण छोड़ देने चाहिए और पश्चिम का हिस्सा बन जाना चाहिए। एशिया से हट जाओ और पश्चिम में जाकर सट जाओ, ऐसा ये मानते थे फुकुजावा युकिची। और ये सोच उनकी कैसी थी भैया उन्हीं को पता है, हमें क्या जानना कि वो क्या सोचते थे। ऐसा माना जाए कि माना जाए तो आज ये पश्चिम के देशों से मिल ही गए हैं, क्योंकि इनकी संरक्षण कौन करता है? अमेरिका। अमेरिका के वजह से ही इनका सारा बॉर्डर सिक्योर रहता है। फुकुजावा युकिची अठारह सौ पैंतीस से लेकर उन्नीस सौ एक इनका जीवन काल था। देखिए ये कहना क्या चाहते हैं। इनका जन्म एक गरीब सामुराई परिवार में हुआ, ठीक है, और इनकी शिक्षा नागासाकी और ओसाका में हुई। नागासाकी और ओसाका एक शहर ही था जापान का, वहां पर इनकी शिक्षा हुई। उन्होंने डच और पश्चिमी विज्ञान पढ़ा और बाद में अंग्रेजी भी पढ़ा। अठारह सौ साठ में वे अमेरिका में पहले जापानी दूतावास के अनुवादक के रूप में गए थे और इससे उन्हें पश्चिम पर किताब लिखने के लिए, किधर, पश्चिमी देशों पर किताब लिखने के लिए बहुत कुछ मिला था। उन्होंने अपने विचार क्लासिकी नहीं, सॉरी, अब उनका जो विचार था क्लासिकी नहीं बल्कि बोलने चालने के अंदाज में लिखे। क्लासिकी मतलब लिखने का नहीं है, केवल ऐसा कि बोलो और समझो, तो बोलो और समझने का बात इनका था। यह किताब बहुत ही लोकप्रिय हुई। उन्होंने एक शिक्षा संस्था स्थापित किया जो आज केवो विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है और जापान में यह विश्वविद्यालय है भी। वे मेरोकुसा तो मेरोकुसा संस्था के मुख्य सदस्य में से थे। ये संस्था पश्चिमी शिक्षा का प्रचार करती थी। किसकी? पश्चिमी शिक्षा का प्रचार करती थी। कौन सा? मेरोकुसा। अपनी एक किताब ज्ञान के लिए प्रोत्साहन, मतलब उनका एक नया किताब था ज्ञान के लिए प्रोत्साहन, जिसका नाम था गाकू नोन नो गाकू नोनो नोनो सुसमे, जो अठारह सौ बहत्तर से छिहत्तर के बीच में लिखा था। उसमें उन्होंने जापानी ज्ञान की कड़ी आलोचना की कि जापानी ज्ञान बहुत खराब है। जापान के पास प्राकृतिक दृश्यों के अलावा गर्व करने के लिए कुछ भी नहीं है, प्राकृतिक दृश्य के अलावा कुछ नहीं है, ऐसा उनका कहना था। उन्होंने आधुनिक कारखानों और संस्थाओं के अलावा पश्चिम के संस्कृति सार सारतत्व को भी बढ़ावा दिया। मतलब पश्चिम के संस्कृति जो उनका सारतत्व मतलब उधर का जो ज्ञान था उस चीज को भी बढ़ावा दिया, जो कि उनके मुताबिक सभ्यता की आत्मा थी। मतलब हम देसी कपड़ा पहन रहे तो हम असभ्य, गरीब, भिखार, फकीर, क्योंकि वो अमेरिका में रह कर आए थे ना, कोट पैंट पहनते थे। तो जो भी आज बाहर के देशों में रहा है, शॉर्ट्स पहनता है तो यहाँ के साड़ी सलवार को बोलता है घटिया, this is old fashion, banji type. अरे तेरे मैसा मारो, तुम लोगों के सोच के वजह से, तुम्हारे ड्रेसिंग सेंस के वजह से आज रेप केस इतना ज्यादा बढ़ गया है। ये लड़कियों को समझ में नहीं आता है, और लड़के बेहुदे जो बाहर जाकर पढ़ते हैं, यहाँ पर आते हैं तो लवंडा टाइप का जो स्टाइल बनाकर रखते हैं, उन लवंडे टाइप के वजह से आज अपने देश में छपरीपन ज्यादा बढ़ चुका है। दिखावा कि हम ये हैं, तो जिन छपरियों का हम कॉपी कर रहे हैं ना, सबसे पहले तो करना नहीं चाहिए। और जिस छपरी का कॉपी कर रहे हैं, कॉपी मत करो और उन छपरियों को ब्लॉक कर डालो। अगर न्यूज में है, न्यूज चैनल ब्लॉक कर डालो, किताब है किताब ब्लॉक कर डालो, अगर फिल्म में दिखाया जा रहा है फिल्म देखना बंद कर दो, लेकिन छपरियों का कॉपी मत करो, क्योंकि छपरी बनने से कुछ नहीं मिलने वाला है। समझ रहे हो ना। आगे देखते हैं, इसके जरिए एक नया नागरिक बनाया जा सके। मतलब ये मानना था कि एक नया नागरिक बनाया जा सके, जिसका सिद्धांत था स्वर्ग ने इंसान को इंसान के ऊपर नहीं बनाया। मतलब समझो कि स्वर्ग ने इंसान को इंसान के ऊपर नहीं बनाया, ना ही इंसान को इंसान के नीचे बनाया। फिर से समझना इस लाइन को कि उनका सिद्धांत था कि स्वर्ग ने इंसान को इंसान के ऊपर नहीं बनाया और ना ही इंसान के नीचे बनाया, जैसा इंसान है वैसा ही बनाया, वैसा ही बनाया। तो हम भेदभाव क्यों करते हैं भैया। अगली पीढ़ी ने पश्चिमी विचारों को पूरे तरीके से स्वीकार करने पर सवाल उठाए और कहा कि राष्ट्रीय गर्व देसी मूल्यों पर निर्धारित होना चाहिए। जो भी राष्ट्रीय गर्व है देसी मूल्य पर निर्धारित हो वैसे ही चलेगा। मतलब एक तरीके से पूरे अगले पीढ़ी ने पश्चिमी विचारधारा पर पूरे तरीके से स्वीकार करने पर सवाल उठा दिया कि हम स्वीकार क्यों करें भैया। तो दर्शन शास्त्री मियाके सेत्सुए नाम है उनका, कि मियाके सेत्सुए, जिनका जीवन काल शायद अठारह सौ साठ से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस के बीच में था, उन्होंने तर्क पेश किया यहाँ पर सामने कि विश्व सभ्यता के हित में हर राष्ट्र को अपने खास हुनर का विकास करना चाहिए। तो विश्व में जो भी देश है, जो भी सभ्यता है, उनके राष्ट्र में, उनके देश में उनके अपने सभ्यता का विस्तार करना चाहिए, उनकी अपने हुनर का विकास करना चाहिए। जो हुनर आपके देश की है उस हुनर को आगे बढ़ाओ, समझ रहे हो ना। और अपने को अपने देश के लिए समर्पित करना, अपने को विश्व को समर्पित करना है। यहाँ पर समझ लो कि अपने को देश के लिए समर्पित करना और अपने को विश्व को समर्पित करना है, देश के लिए और विश्व के लिए समर्पित करना है। और इसकी तुलना में बहुत से बुद्धिजीवी पश्चिमी उदारवाद के खिलाफ आकर्षक थे। क्या थे? आकर्षक थे कि भैया हम पश्चिमी उदारवाद मतलब पश्चिमी रीति रिवाजों को अपना लें। क्यों अपना लें? और जैसे ऐसे बुद्धिजीव जो समर्थन देते थे पश्चिमी इलाके का रहन सहन, भेदभाव, उनके पोशाक का, तो उनको इस देश से उठाओ और डायरेक्ट वहां पर जाकर पटक के आओ, तुम साला इस देश में नहीं रह सकता, तुम इस देश में रहकर इस देश के संस्कृति, इस देश के परिधान को गाली दे रहे हो, उठा कर तुमको बाहर फेंको, उठा कर उनको बाहर फेंक देना चाहिए। लेकिन शायद सरकार उस समय नहीं कर पाई। जिस दिन हमारे सामने ऐसा कोई बोलेगा ना तो देंगे चार चमाटा उसी समय, साला तुम अपने देश में रहकर अपने देश की संस्कृति को नहीं अपनाया, तुम नालायक है, यहाँ के लिए खत्म है, नामर्द है तुम। इस तरह का प्रोत्साहन देकर उसको भगाओ, भाग यहाँ से, तेरे से बात नहीं करना है। जो अपने देश का नहीं हो, किसी का नहीं, उसको भगाओ तुरंत अपने सामने से। तो ऐसे ऐसे तर्क सामने आते थे और वे चाहते थे कि जापान अपना आधार सेना की बजाय लोकतंत्र पर बनाए। मतलब जापान अपना पूरा आधार सेना पर नहीं लोकतंत्र पर बनाए। लेकिन उस समय तो सेना की मांग थी, तो सेना पर ये लोग फोकस किए थे। और जो वहां पर संवैधानिक सरकार थी, तो संवैधानिक सरकार की मांग करने वाले जनवादी अधिकारों के आंदोलन के नेता, जिनका नाम था एइकी एमोरी, जिनका जीवन काल था अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ बानवे, ठीक है। फ्रांसीसी क्रांति में मानवों के प्राकृतिक अधिकार और जन प्रभुसत्ता के सिद्धांतों के प्रशंसक थे वो, कि भैया वहां के लिए कुछ तो किया जाए ना। तो प्राकृतिक अधिकार और जन प्रभुसत्ता के सिद्धांत मतलब लोकतंत्र के सिद्धांत के प्रशंसक थे। वे उदारवादी शिक्षा के पक्ष में थे। उदारवादी शिक्षा क्या? जो हर प्रकार का शिक्षा हो, शिक्षा हो मतलब हर प्रकार का पढ़ाई लिखाई वहां पर हो, जो प्रत्येक व्यक्ति को विकसित कर सके, हर व्यक्ति को, छोटा बड़ा कोई भी हो, विकसित हो सके। व्यवस्था से ज्यादा कीमती चीज है। समझो यहाँ पर कि विकसित कर सके, व्यवस्था से ज्यादा कीमती चीज है आजादी। हर किसी को हम जब आजादी देते हैं तो आजादी मिलते ही वो अपने आप को चौगुना रफ्तार से सामने बढ़ाएगा। डूबेगा तो खुद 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 डूबेगा, उठेगा तो खुद उठेगा, बर्बाद होगा तो खुद बर्बाद होगा, आबाद होगा तो साथ में कई लोगों को लेकर आबाद होगा। तो ये मानकर चलनी चाहिए। कुछ दूसरे लोगों ने तो महिलाओं के मताधिकार की भी सिफारिश की। इस दबाव ने सरकार को संविधान की घोषणा करने पर बाध्य कर दिया कि संविधान की घोषणा करो। सरकार को मजबूर कर दिया कि संविधान की घोषणा तुम करबे करो।
इसके अगले भाग में हम पढ़ेंगे रोजमर्रा की जिंदगी। तो रोजमर्रा की जिंदगी में हमें ये गैस चाहिए के लिए, ये हीटर चाहिए के लिए, खा ये कुकर चाहिए, बिजली वाला कुकर है शायद, बाद में इसको बताऊंगा ठीक तरीके से। ये सब गाड़ी, ये सब परिवारें, कार क्लब्स, तो ये सब तो चाहिए ना जी। फिर उसके बाद से आधुनिकता पर विजय कैसे हुआ उसके बारे में हम जानेंगे। आपको जो भी डाउट है, जो भी संदेह है, कुछ पूछना चाहते हैं, चाहे कुछ बताना चाहते हैं, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और दो सौ चौवालीस में जो ऊपर पढ़ना था, दो सौ चौवालीस नंबर पेज में, वो नीचे हम पढ़ेंगे डिटेल्स में, ठीक है। तो indrajit study point में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करते हैं कि आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहेंगे।